इंडिया, विविद संस्कृतियों और प्रंप्राओं का देश आदिवासी समुदायों की जीविन्त टेपेश्ट्री का भी घर है ये मूल निवासी लोग जीने अक्सर आदिवासी कहा जाता है देश की संस्कृति में मतपूर्णा स्थान रखते हैं हजारों वर्षों से चली आ रही संब्रिद विरासत के साद भारतिया आदिवासी समुदायों ने प्रकृति और अध्यात्मिक्ता से निक्ता से जुड़े अपने जीवन के अनूठे तरीकों को संरक्षित किया है इस वीडियो में हम भारत के जन्जातिय लोगों की आकरसिक दुनिया उनकी सांस्कृतिक संब्रिदी चुनोतियों और उनके पैत्रिक ज्यांग को संरक्षित करने की आवस्रक्षित का पता लगाते हैं भारत में जन्जातिय समुहों की आविश्वश्निय विविता है जिन में से परते की अपनी अलगलग भासाएं रिती रिवाज और समाजिक संरचनाई हैं विविन चेत्रों में फैली हुई नागालेंड, मनिपूर और मिजोरम जैसे पुरुवतर राजिय से लेकर छतिसगर, जारखन, बंगाल और मध्य प्रदेश के मध्य चेत्रों और उडिशा और आंध्र प्रदेश के दच्छिनी राजियों तक ये जन्जातिय पारंपरिक प्रथाओ और कलात्मक अभियक्तियों की एक सिंखला का प्रदेशन करती है। अध्मिक्ता मान्यताय प्रकृतिक के तत्व के साथ घनिष्ट रूप से जुड़ी हुई है और अनुष्ठान रेतियों के चक्र और सभी जीवित प्रानियों के अंतर संबंद का जश्न मनाते हैं। और बासूरी जैसे पारंपरिक वादिय यंत्रों के साथ मंत्र मुक्त कर देने वाला आदिवासि संगीत और लएबधनित्य प्रदशन सभी उनकी सांस्कृतिक पहचान के अभिनांग है। ये कलार रूप अक्सर अपने प्रुवजों की कहानियों, मिथकों और प्रकृतिक की मनमोहक शुंदर्ता को दर्शाते हैं। भारतिय जन्जातिय लोगों द्वारा सामना की जाने वाली चुनोतियां। अपनी सम्रिद सांस्कृतिक विरासत के बावजुद भारत के आदिवासि समुदायों को एतिहासिक अन्याई, भूमी बेदेखल और अर्थिक हासिय पर जाने का सामना करना पड़ता है। बाहरी ताकतों द्वारा उनकी पैत्रिक भूमी का अतिक्रमन और द्योगिक विकास परियोजनाएं और बड़े पैमाने पर वनों की कटाई उनके पारंपरिक जीवन के लिए महत्वपूर्ण खत्रा पैदा करती है। गुणवत्ता पूर्ण सिक्षा और स्वास्तिय देखभाल तक कहुँच की कमी उनकी भेदयता को और बढ़ा देती है। भारतिय जन्जात्तिय समुदायों को सरसक्त बनाने के प्रयासों में हाल के वर्षों में तेजी आई है। सरकारी पहल, गैर सरकारी संगटन और जमिन अस्तर के संगटन इन समुदायों के उत्थान के लिए सिक्षा, स्वास्ते देखभाल और कोशल विकास कारेकर्म प्रदान करने के दिशा में काम करते हैं। इसके अतिरिक अस्थाय आजविका को बढ़ावा देना, उनके भूमी अधिकारों को पहचानना और निर्ने लेने की प्रक्रियाओं में उन्हें सामिल करना, उनके ससक्तिकरन और आत्म निर्भरता में योगदान देता है। भारत की सांस्कृतिक विविता को बनाय रखने और मानोता के लिए उनके योगदान का सम्मान करने के लिए भारते जन्जात्य समुदाई की सांस्कृतिक विर्यासत को संरक्षित करना महत्पूर्ण है। भावी पीडियों के लिए उनके पैतरिक ज्यान को सुरक्षेत कर रखने के लिए उनकी भासाओ, परंपराओ और मोखिक एतिहास का दस्तावेजी करन अनिवार्य हो जाता है भुजुर्गों से युवाओ तक ज्यान के प्रसारन को प्रोथाइद करना ये सुनिश्चित करता है कि उनके प्रंपराओ समय के साथ कायम रहे भारत के आदिवासी लोग एक प्राचीन और विविद सांस्कृतिक विरासत के रखवाले हैं जो समय की कशोटी पर खरी उतरी है प्रकृति के साथ उनका सामन जश्य पूर्ण सह अस्तित्व और उनकी संब्रिद विरासत की कलात्मक अभिविक्तियां आधुनिक दुनिया के लिए मुल्यवान सबक है जैसा कि हम भार्द्य जंजात्य समुदायों के लचिलेपन और सांस्कृतिक सम्रिद्धी का जश्न मनाते हैं आए हम उनके अधिकारों की रक्षा करने उनकी भलाई को बढ़ावा देने और उनके पैत्रिक ज्यान को अपनाने के प्रयासों में एक जूठ हो उनकी विश्रिष्ट पच्चान को संरक्षित करके और उनके योगदान को महत्व देकर हम अपने राष्ट के सांस्कृतिक ताने बाने को सम्रिद्ध करते और मानोता के बंधन को मजबूत करते हैं